नमस्कार साथियों। आज इस टॉपर्स टॉक सेशन में ACHIEVERS परिवार के तरफ से मैं आप सबका स्वागत करता हूँ। CGPSC का जर्नी ऐसा है कि संघर्षों से भरा होता है और धूप छाँव सब देखना पड़ता है। तो उसी के लिए कुछ है कि कहीं पे धूप की चादर बिछा के बैठ गए, कहीं पे छाँव, कहीं पे छाँव सिराने लगा के बैठ गए, जले जो रेत में तलवे तो हमने ये देखा, बहुत से लोग वहीं छटपटा के बैठ गए। पर उन्हीं बीच कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बैठते नहीं हैं, एक बार जब चलना चालू कर देते हैं तो चलते रहते हैं और चलते रहते हैं निरंतर। उन्हीं में से कुछ लोग इतिहास रचते हैं और वैसे ही एक शख्स हमारे बीच उपस्थित हैं। मैं उनके बारे में बोलना ये चाहूँगा कि ऐसा है ना कि जैसे होता है कि सफलता के लिए हर संघर्षशील जो एस्पिरेंट होता है ना, वो तैयारी करता है कि मेरे को होना है, और हर किसी के जीवन में एक ना एक दिन अगर वो संघर्षशील है तो सफलता आती है। पर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सफलता को आने के बाद छू के जाने नहीं देते, हाथ पकड़ लेते हैं वहीं और खींच लेते हैं कि चलो। तो हमारे बीच जो सर उपस्थित हैं, विवेक सिंह सर, उनका सफ़र कुछ ऐसा ही रहा है। 2019 में CGPSC में वो चयनित हुए जनपद पंचायत CEO के पद पर, और जैसे ही सफलता जाना चाहा उन्होंने फिर से 2020 में खींच के पकड़ लिया और बोला नहीं रुक अभी। और उसके बाद फिर से चयनित हुए हैं वो रजिस्ट्रार के पद पर, और वो ऐसे इंसान है कि वो जाने नहीं देंगे, फिर खींच के रख लेंगे जब जाना चाहेगी तो। तो मैं उनका स्वागत करना चाहूँगा। सर, सर का मैं स्वागत करना चाहूँ, आप सब खड़े होकर तालियों से उनका स्वागत करेंगे। और उनके और निमिल सर से भी स्वागत है कि आग्रह है कि वो आके स्टेज पे अपना स्थान ग्रहण करेंगे। सर बैठिए। तो संघर्ष की हर किसी की अपनी कहानियाँ होती हैं, और जैसे कि मैंने कहा कि सर का स्वभाव ऐसा रहा है कि वो सफलता को एक बार आने के बाद सितारे नोच कर ले जाऊँगा मैं, खाली हाथ घर जाने का नहीं वाला भाव रखते हैं। तो मैं उनके स्वागत के लिए सर निमिल सर से आग्रह करूँगा कि वो उनका सबसे पहले सर्वप्रथम स्वागत करें। आ, सर आप अपने स्थान, अच्छा।
ठीक है भैया, बैठिए। तो आपके सामने विवेक सर हैं, जिन्होंने 2019 में CEO पद पर चयनित हुए थे और अभी ये एज अ डीआर है, डीआर मतलब District Registrar है। तो मैं चाहूँगा कि अगर आपको कोई भी डाउट है, आपकी जो प्रिपरेशन में अगर कोई भी आपको समस्याएँ हो रही हैं, तो विवेक जी आपके सामने खड़े हैं, ये आपको हर एक पहलू में या जो भी आपको डाउट है वो पूरे डाउट को क्लियर करने में आपको मदद करेंगे।
ठीक है। आवाज़ आवाज़ नहीं आ रही है। हाँ? अच्छा। हेलो हेलो एवरीवन, मेरा नाम VIVEK KUMAR SINGH है और अ, मैंने अपनी स्कूलिंग जवाहर नवोदय विद्यालय अ, दो जगह से की है। बेसिकली टेंथ तक मैं जवाहर नवोदय विद्यालय अ, सूरजपुर, अभी तो फ़िलहाल अ, अभी सरगुजा में भी नया ब- बन गया नवोदय, तो वहाँ से किया टेंथ तक। फिर आफ्टर टेंथ दक्षिणा एग्ज़ाम के थ्रू मेरा सिलेक्शन हुआ था जवाहर नवोदय विद्यालय हज़ारीबाग झारखंड, तो मैंने वहाँ इलेवेंथ और ट्वेल्थ की तैयारी की। उसके जस्ट आफ्टर, क्योंकि वहाँ पे प्रिपरेशन भी कराते हैं आईआईटी का चाहे मेडिकल का, तो मैं मेरा ट्वेल्थ के जस्ट ट्वेल्थ के बाद मेरा सिलेक्शन हुआ था आईआईटी कानपुर में, तो वहाँ से मैंने बीटेक कंप्लीट किया अपना। और अ, फिर थर्ड ईयर में ही अ, मैंने सोचा, अ, मतलब मुझे सिविल सर्विसेज का एक्सपोज़र मिला, क्योंकि वहाँ पे जो एलुमिनाइज थे जिन्होंने अच्छा, मतलब जो इनफैक्ट थर्टीन में जिन्होंने रैंक हासिल किया था फर्स्ट, तो उन, उनका सेशन था टिप्स फ्रॉम द टॉप, वहाँ पे मुझे एक्सपोज़र मिला सिविल सर्विसेज। तो फिर मेरा रुझान भी सिविल सर्विसेज में आने का बेसिकली वहीं से स्टार्ट होता है जर्नी। तो थर्ड ईयर के लास्ट जो था, थर्ड ईयर कंप्लीट होते ही मैंने सोचा कि मैं सिविल सर्विसेज की तैयारी करूँगा। वहाँ से मैं दिल्ली गया, दिल्ली में मैंने कोचिंग लिया सिविल सर्विसेज का, यूपीएससी का बेसिकली। फिर अ, 2018 में, अ, जून 18 में कंप्लीट हुआ मेरा वहाँ कोचिंग। उसके बाद फिर मैंने अटेम्प्ट्स भी दिए, पर वहाँ पे मैं असफल रहा था। तो फिर ये फैमिली वाले ये बोले थे कि एक बार आप स्टेट का भी देख लो, तो फिर मैं वहीं से ही मैंने प्री का फॉर्म भरा था और 19 वाला। और फिर जब प्री क्लियर हुआ तो मैं मेंस के लिए स्विच यहाँ पे आ गया था, बिलासपुर स्विच किया था वहाँ से। तो अब तक की फिर वही 19 मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट था, वहाँ पे मैं क्वालिफाई किया, तो मुझे जनपद सीओ का पोस्ट मिला। फिर 20 लगातार, क्योंकि सब अ, तीन महीने के गैप में ही मेंस हुआ 20 वाला, तो उसमें मुझे District Registrar का पोस्ट मिला है। तो ये मेरी जर्नी है। तो मेरी जर्नी को अभी आप ऐसे देख रहे होंगे तो ऐसा लग रहा होगा कि मैं ऑलरेडी सब कुछ, अ, ये कहते हैं कि नहीं, वो क्या कहते हैं वो, अ, कौन सा स्पून कहते हैं जिसमें मतलब ऑलरेडी मुझे सब कुछ मिला हुआ है इसलिए मैं ये क्वालिफाई किया, ऐसा नहीं है। क्योंकि मेरी जो स्ट्रगल रही है, मैं एक, अ, सरगुजा के लोसगी गांव से बिलोंग करता हूँ बेसिकली, अगर आप में से कोई जानते होंगे तो। तो वहाँ से यहाँ तक आना, अ, क्योंकि मुझे अच्छा था, लकी मैं, मैं फील करता हूँ कि मुझे हर स्टेज में एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिला तो उसके थ्रू मैं यहाँ तक अचीव कर पाया। तो वो खुद में एक स्ट्रगल भरी जर्नी है मेरी। तो तो आ, मैं ये कहूँगा मैं एक सिंपल एक सिंपल साधारण सा ही इंसान हूँ। आप ऐसा सोच रहे होंगे कि आ, मैं कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बिल्कुल नहीं हूँ, मैं आप में से ही, आप में के बीच में से ही होकर यहाँ आया हूँ। तो मैं नॉर्मल हूँ, तो आप कभी ऐसा मत फील कीजिए। अभी मैं जो भी बताया कि नहीं आप तो ऑलरेडी सब कुछ अचीव कर चुके हो तो आपके लिए पीस ऑफ केक होगा ये, ऐसा नहीं है। आप क्योंकि मेहनत आप जितना करेंगे, आज नहीं तो कल को हर किसी को सक्सेस मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो और जो भी था, आप लोग चाहें जिस तरीके से आप सवाल पूछें, मैं अपनी जर्नी को एक्सप्लेन करूंगा, प्लस जो भी क्वेरीज होंगी मैं उसको क्लियर करने की कोशिश करूंगा, ठीक है।
किसी कोई डाउट हो तो पूछिए। कोई मार्गदर्शन चाहिए।
अभी इस समय से क्या गलतियाँ नहीं करनी है मतलब
गलतियाँ किस में,
मतलब तैयारी करते
ठीक है, तो अगर मैं ऐसे बता देता हूँ ओवरव्यू, ठीक है। तो देखिए वहाँ पे ना जब मैं स्टार्ट किया था, जब मुझे बोला गया कि नहीं आप इधर देखो, तब मेरे पास बहुत ही लिमिटेड सोर्स थे, ठीक है। एक मार्केट में अवेलेबल एक स्टैंडर्ड बुक था जिसमें छत्तीसगढ़ के सारे एस्पेक्ट्स है ना वो कवर होते हैं, वो एक बुक था मेरे पास। पास्ट ईयर क्वेश्चंस थे सारे सारे मतलब जो जितने मेरे पास अवेलेबल हो, हो होते वो सारे मैं प्रिंट आउट करा लिया था, और एक करंट अफेयर बुकलेट था। तो मुझे पता था कि मैं इसमें, हाँ सबसे बड़ी बात होती है कि आप सेल्फ बिलीव, खुद पे बिलीव रखो कि आपके पास जो भी सोर्स है, क्योंकि मार्केट में चाहे वो यूपीएससी हो चाहे वो CGPSC हो, इतने सारे मटेरियल्स हैं कि आप खो जाते हो। और जब आसपास देखते हो कि मेरा ये दोस्त तो कुछ और बुक फॉलो कर रहा है, आप कुछ और फॉलो कर रहे हैं, तो फिर वो डाउट होने लगता है कि क्या मैं जो मेरे पास मटेरियल्स हैं क्या इसे मैं क्लियर कर पाऊँगा या नहीं। तो सबसे पहली बात तो ये देखिए कि बिलीव कीजिए कि मेरे पास जो भी सोर्सेज हैं सफिशिएंट हैं, और उसी में उसी को बस बाइबल मान के आप है ना बार बार पढ़िए, रिवीजन कीजिए, ये होना चाहिए पहला, ठीक है। तो मैं कह रहा जब प्री के लिए मेरे पास तीन ही सोर्स थे, तो मैं रिलाई किया कि नहीं ये जो है मैं निकाल लूँगा। और सबसे जो होता है, अगर कोई साथी कह लीजिए जर्नी में, वो आपके पास्ट ईयर पेपर्स होते हैं जो आपको सही मार्गदर्शन दे पाएंगे, है ना। तो उसको कभी इग्नोर मत कीजिए। जितने भी पेपर्स हैं पास्ट ईयर पेपर, आप उनको देखिए, जो भी अगर उसके आंसर्स अवेलेबल हैं तो ठीक, नहीं तो उसको एज अ बुक समझ लीजिए कि वो मेरे लिए बुक है और उसके जितने भी सवाल हैं वो सारे मुझे आने चाहिए। अगर कल को मुझसे फिर पूछा जाए, वही सारे पेपर दे दिए जाए, तो मैं हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड स्कोर कर लूँ। ये इसका मूल मंत्र है, ठीक है। वैसे फिर कोई भी कंपटीशन का, पर मैंने इसमें जो एक्सपीरियंस किया है वो ये है, ठीक है। और तो बस एक पहला ये रहेगा कि आपके पास लिमिटेड सोर्स है तो आप फोकस्ड रहेंगे, ठीक है। दूसरी चीज़ है कि अब ये हो गया सोर्स का हो गया बात, है ना। अब उसको आप क्या करते हैं, कैसे करते हैं, तो रूटीन होता है मेन डिसिप्लिन।
डिसिप्लिन में वही देखिए कि डेली आपका क्या है डिसिप्लिन, ठीक है, आप क्या फॉलो करेंगे, कब क्या पढ़ना है आज के दिन सपोज कीजिए। हाँ, और डेली रूटीन में ये चीज़ ज़रूर रखिएगा कि डाइवर्सिटी होनी चाहिए, डाइवर्सिटी ऑफ सब्जेक्ट्स की। आज मुझे एक ही सब्जेक्ट कंप्लीट करना है, ऐसे वो मोनोटोनसनेस आ जाएगा, अपना इफिशिएंसी कम हो जाएगी। तो आप ये कोशिश कीजिएगा कि दो तीन सब्जेक्ट्स हों कि डेली टारगेट हो कि हाँ मैं भले ही एक सब्जेक्ट को दो घंटे दे रहा हूँ, बस दो घंटे दूंगा पर वो क्वालिटी दूंगा, ऐसे करके, है ना। डेली का रूटीन फिर हो सकता है कि डेली क्या वीकली, फिर फोर्टनाइटली, मंथली, ऐसे करके कर सकते हैं टारगेट, है ना। क्योंकि अभी रिसेंटली मैं एक वीडियो देखा था, उसमें एक उसमें <coughs> यूपीएससी टॉपर है, उनका वीडियो बहुत अच्छा था। और ये चीज़ मैं एक्चुअली मैं महसूस किया था कि फ्री टाइम में जो था बुक, मेरे पास एक ही बुक था, उसको मैं मल्टीपल टाइम्स रिवीजन किया, चार पाँच टाइम तो मिनिमम मैंने रिवाइज़ किया था उसका, है ना। तो उन्होंने ये कहा कि आप एक ऐसा प्लान बनाइए और वो प्रैक्टिकल हो, ऐसा नहीं बस प्लान बना लिया और एग्जीक्यूट हो नहीं रहा। ऐसा प्लान बनाइए कि मुझे अगर वो प्री अभी सपोज कीजिए प्री कब है, अभी फरवरी में फर्स्ट वीक में होएगा, ठीक है, हाँ सेकेंड वीक में, तो आपके पास ऑलमोस्ट इफेक्टिवली दो महीने तो है ना, ठीक है। अब ये सोचिए कि कोई भी एक ही सोर्स उठाइएगा, कोई भी हो, चाहे वो कोचिंग मटेरियल हो, चाहे वो आपका मार्केट में अवेलेबल कोई भी हो, है ना। तो उसमें आप ये देखिए कि मैं बुक को कितना बार पढ़ सकता हूँ और कितना बार पढ़ लूँगा तो कल को मेरे से पूछा जाए कि इस बुक में इसका मतलब क्या होता है या फिर इस बुक में ये कहाँ पे है। अगर ये चीज़ आपको आ गया तो समझिए कि हाँ आपका सही रिवीजन हो पा रहा है, क्योंकि यहाँ पे वही है, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस आते हैं। हाँ इंडियन वाला पोर्शन के लिए थोड़ा सा ट्वेंटी वाले में थोड़ा कूटनीति जिसे कहते हैं, बहुत सारे स्टेटमेंट्स होंगे, फिर वहाँ पे ऑप्शंस होंगे, थोड़ा वो अप्रोच चेंज हो जाता है। बाकी छत्तीसगढ़ पोर्शन के लिए तो सच कुछ खास नहीं है, अब बस पढ़िए, जितना बार रिवीजन करेंगे उतना कॉन्फिडेंस आएगा। और मॉक टेस्ट का भी बहुत बड़ा बड़ा रोल है इसमें। खैर मुझे मौका तो नहीं मिला था फर्स्ट अटेम्प्ट में कि मैं कोई मॉक दूं, पर मैं आप लोग को सजेस्ट यही कर रहा कि मॉक दीजिए, पर उससे पहले कोशिश कीजिए कि एक दो ना वो हो जाए, कोई भी सारा सिलेबस है वो एक बार एक दो बार कंप्लीट हो जाए, फिर मॉक देंगे, फिर रिवाइज़ करेंगे, मॉक देंगे, रिवाइज़ करेंगे, तो कॉन्फिडेंस खुद ब खुद आता जाएगा और एक्यूरेसी तो बढ़ती ही जाएगी उसमें। ये हो गया प्री के लिए, ठीक है। बाकी बताइए तो मेंस का मैं पूरा बताऊं या फिर आप जैसे सवाल पूछे जैसे पूछे फिर मैं बताता हूँ।
मेंस प्रिपरेशन के लिए सजेस्ट करिए।
किसके लिए?
मेंस का प्रिपरेशन।
मेंस प्रिपरेशन के लिए। अच्छा, तो मैं चूँकि मैं यूपीएससी एस्पिरेंट भी हूँ तो मैंने सिलेबस देखा है। सीजीपीएससी का सिलेबस ना, इसका ब्यूटी ऑफ द सिलेबस ये है कि इसमें चीज़ें इतना इलेबोरेटेड हैं और टू दी पॉइंट गिवन है। अगर आपको सिलेबस का हर एक जो टॉपिक सब टॉपिक्स के आपके पास नोट्स है ना, तो मैं कह रहा हूँ, और उस चीज़ को आप याद कर लेते हैं तो डेफिनेटली आप 90 प्लस परसेंट क्वेश्चंस ना यूं ही आप करके आएंगे। इसमें स्टैटिक का बहुत कम रोल है। आज भी पढ़ रहे हैं जो चीज़ वो दो साल बाद भी वैलिड होगा, यहाँ पे ऐसा है, ठीक है। तो बस आपको करना क्या है कि सोर्स लिमिट करना है, बस हर एक टॉपिक हो गया, फिर हर एक सब्जेक्ट का एक स्टैंडर्ड बुक हो, और अगर आपने कहीं से कोचिंग किया है तो आपके पास वो मटेरियल हो, ठीक है, बस इतना ही। क्योंकि आप खोइए मत, ये बहुत बड़ा समझ लीजिए यहाँ पे हैं, चाहे बिलासपुर हो चाहे रायपुर हो, यहाँ पे आप अगर खो गए तो फिर आप डायरेक्शन लेस हो जाएंगे, है ना। सेल्फ बिलीव और लिमिट करो बुक को, बस वो किया और उसमें बस करते रहिए करते रहिए, दस बार बीस बार जितना हो सके, जितना बार पढ़ेंगे ना, कभी ये मत सोचिएगा कि किसी कोई भी पब्लिकेशन का बुक है, दो बहुत सारे हैं, तो इस बुक में कुछ और होगा, फलाना बुक में कुछ और होगा, लगभग सब में सिमिलर है, बस आपको एक बुक रखना है और उसको बार बार पढ़ना है। मेरा तो यही है, मैंने मेंस के लिए देखिए, मैं मेंस के लिए ना पहले से मेंस अप्रोच था नहीं मेरा, क्योंकि सिर्फ मैं स्टार्ट ही किया था दिसंबर के, मतलब नाइनटीन फरवरी ट्वेंटी में एग्ज़ाम हुआ और मैं नाइनटीन के दिसंबर में स्टार्ट किया था, तो मुझे ये पता था मेरे पास जो सोर्स है, हाँ अगर इसको अच्छे से करता हूँ तो हो जाएगा, ये था, ठीक है। तो मेंस के लिए अब मैं पेपर वाइज बताऊँ क्या कि कैसे क्या करना है, पेपर वाइज बता दूँ, ठीक है। तो पेपर वाइज जैसे फर्स्ट पेपर है तो 19 मेंस के लिए मेरे पास तो जो विनय कुमार पाठक जो सर हैं उनका बुक मैं पढ़ा नहीं था वैसे, है ना, लेकिन उसमें भी कोई भी आप कोई भी कोचिंग ऐसे अगर आपको लगता है कि सूटेबल है उठा लीजिए, है ना, वो बुक। चाहे अभी तो जहाँ तक मुझे पता चला है विनय कुमार पाठक जी का बुक है, हिंदी और छत्तीसगढ़ी दोनों से आते हैं और मोस्टली क्वेश्चंस वहीं से उठते हैं, तो अगर आप उसको कवर कर पाते हैं मेंस के एग्जाम से पहले तक अच्छे से, उसमें भी दो तीन रिवीजन चाहिए, और ख़ासकर इतना स्कोरिंग पेपर है ये चीज़, ये पेपर वन इतना स्कोरिंग है कि आप अगर सही से रिवाइज कर रहे हैं ना तो आराम से one thirty, one forty, one fifty ला सकते हैं, है ना, क्योंकि इसमें मेमोराइज करना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और इसके लिए तो ग्रुप में स्टडी हो तो सबसे बेहतर है। सिर्फ इसके लिए नहीं कहूँगा, मेंस प्रिपरेशन चाहे प्री प्रिपरेशन के लिए अगर अच्छे फ्रेंड फ्रेंडशिप जोन है आपका, जो सब डेडिकेटेड हो, सही से क्वालिटी डिस्कशन करते हैं, तो मैं मैं तो यही सजेस्ट करूँगा कि ग्रुप में दो चार दो चार करके ग्रुप बनाएं और उसको ना करते रहें। और ये आप अकेले चाहे आप पढ़े ना, विनय कुमार पाठक आप पढ़ लिए, अकेले पढ़ रहे हैं तो वो नहीं आएगा वो चीज़ें, मतलब आप पढ़ी दो बार तीन बार पढ़ी, ठीक है, पर अगर आप साथ में डिस्कस कर रहे हैं, पढ़ लिए आप, फिर वो पूछ रहे हैं आप पूछ रहे हैं, तो वो चीज़ें याद रहेंगी और उसको डायरेक्टली वहीं वैसा का वैसा आप पुट कर देना बस। तो पेपर वन में यही है, यही दो चीज़ें रिकमेंड करूँगा। अगर नोट्स हैं तो नोट्स पे आप रिलाई कीजिए, ठीक है, इससे ज़्यादा बिल्कुल मत सोचिए। हाँ, और पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर और सिलेबस हमेशा जब भी आप बुक खोले ना खोले साइड में होना ही चाहिए, ये दो चीज़ें, क्योंकि अगर कोई मॉक है जो हमें गाइड कर रहा है वो सबसे ऑथेंटिक है ना, वो है आपका पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर, ठीक है। तो ये हो गया पेपर वन के लिए। ऐसे के लिए ऐसा था 19 का जो मेंस था उससे एक सप्ताह पहले सर मैं ऐसी मॉक दिया था और उसमें मेरे ऐसे में 54 मार्क्स आए थे। मैं मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था कि मतलब कैसे मैं तो लिखा हूँ जैसे भी, और इनफैक्ट मैं जाके जो भी सर थे उनसे मैं पूछा कि सर ये क्या है, मेरे 54 मार्क्स आए हैं।
फिर वो देखे देखे होंगे तो उन्होंने कहा ये जो कॉपी चेक हुआ है कोई इंग्लिश के टीचर ने किया है तो वो सारा ग्राम मिस्टेक सब कुछ देख रहे थे, है ना, ग्रामर और फिर जो भी उसमें जो एल के जो टी लिखते हैं ना तो एल फिर उसमें अंडर ऐसे अंडरलाइन करते हैं वो टी हो जाता है तो कुछ ऐसे और चाहे आई में बिंदु लगाना, ये सब चीज़ें बहुत बारीक से वो देखे थे, ठीक है, वहाँ पे मुझे बहुत गुस्सा आया था। फिर उसके बाद मैं घर जाके मैं सोचा मेरे से तो कुछ हो नहीं पाएगा <laughs> फिफ्टी फोर मार्क्स अगर आ रहे हैं तो पर खुद में बिलीव था कि शायद वो चेक ही ऐसा किए हैं कि क्वालिटी पे मतलब मेरे में जो कंटेंट्स है उस पर ना जाके मेरे ग्रामेटिकल ये सब देख रहे हैं, और वो भी ज़रूरी था। तो मैं बता दूँ 19 में मेरा 134 मार्क्स आया था, इंग्लिश में मेरा पूरा ये है ना, इंग्लिश में मैंने लिखा है, तो ऐसे में 134 मार्क्स आए थे, ठीक है। तो मैं इतना कहना चाह रहा कि जो भी आप टेस्ट सीरीज़ देंगे ना, उसमें ना आप डीमोटिवेट कभी मत होइए। अगर कुछ भी गलतियाँ हो रही हैं, वो कुछ कह रहे हैं, ठीक है, जैसे ये वाला मैं बता रहा ऐसे पेपर का, उसमें जो भी गलती थी वो थी एक्चुअली गलती, ठीक है, तो उसको मैं सुधारने की कोशिश किया कि ठीक है मैं अगर लिख रहा हूँ आई के ऊपर बिंदु होना चाहिए, है ना, एल एल और टी में डिफरेंस होना चाहिए, सारी चीज़ें, चाहे अर्थो ग्रामेटिकल थोड़ा बहुत ही रहा, क्योंकि ऐसे में ना ग्राम ग्रामर थोड़ा देखते हैं यहाँ पे, तो उतना मुझे लगता है लिबरल चेकिंग ही होता है CGPSC में, है ना। तो कोशिश कीजिएगा हिंदी हो माध्यम हो चाहे इंग्लिश माध्यम हो, आप ग्रामेटिकल जो है ना एरर कम से कम करें, और कंटेंट तो ठीक है। अब अब ऐसे के लिए मेरा कुछ खास प्रिपरेशन था नहीं, जितना भी आप सात पेपर पढ़ेंगे ना, एक्सेप्ट ऐसे को छोड़ दें, तो वो सारे के कंटेंट्स ना सीधा यहाँ पुट कीजिए, सारे डायमेंशंस, हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, मतलब जियोग्राफी हो तो जियोग्राफिकल एंगल, हिस्ट्री है तो हिस्ट्री वाला एंगल ले लिए, ठीक है, साइंस एंड टेक है तो कुछ अगर करंट से रिलेटेड है अपडेट्स वो, तो तीन चार चीज़ें वहाँ पे साफ साफ लिखा है। ऐसे में क्या है कि आपको देना है कि उसका बैकग्राउंड देना है, है ना, उसको बताना है कि क्या है ऐसे, है ना, किसके लिए है ऐसे, फिर उसके प्रोज क्या हैं, कॉन्स क्या हैं, फिर गवर्नमेंट एफर्ट्स क्या है, आपके खुद के सजेशंस क्या हैं, है ना, और वहाँ पे डेटा फैक्ट्स बोलने बोला है, ठीक है। तो वहाँ पे बस तीन चार चीज़ें आप रखिएगा कि बीच में कोटेशंस रिलेवेंट होना चाहिए, ऐसा भी नहीं कि बस रिलेवेंट होना चाहिए, उनको लगना चाहिए कि कोटेशन आपने डाला है। डेटा ज़रूरी नहीं करंट हो, जैसे सेंसस ट्वेंटी इलेवन का भी आप डाल सकते हैं, चाहे कुछ भी हेल्थ से related national family health survey, ये सब रिपोर्ट्स डाल सकते हैं। उनको दिखना चाहिए कि आपने डेटा डाला है, आपने कोटेशंस डाले हैं, और ठीक है, अगर कुछ जैसे उसका था क्लाइमेट चेंज के लिए अगर I P triple C का रिपोर्ट आप है आपके पास, आप डाल दीजिए, ठीक है, ये सब डालिए और हाईलाइट कीजिए, इतना ही था मेरा।
अगर डेटा में जैसे कुछ कंफ्यूजन है, अगर कोई डेटा सेवेंटी
तो अप्रॉक्स बोलिए ना उसको, अप्रॉक्स लिख दीजिए ना, क्या है वो थोड़ी ना उसमें क्रॉस चेक करने जा रहा। अगर आपको डाउट हो रहा है कि सपोज कि कुछ भी है seventy six point two four something है, आप बोलिए अराउंड थ्री फोर्थ, है ना, थ्री फोर्थ भी लिख दो चलेगा, ठीक है। तो उसको अप्रॉक्स करके लिखना, एग्जैक्ट नहीं आ रहा तो अप्रॉक्स कर दो ऐसा, ठीक है। तो ये सारे उसको दिखने चाहिए।
Sir, how to improve grammatical मिस्टेक्स
<laughs> अब ये तो थोड़ा सा है कि आपका बैकग्राउंड क्या है। मैं भी, मैं बता रहा, मेरा ऐसा था जर्नी कि एट्थ क्लास तक मैं हिंदी मीडियम का छात्र रहा हूँ। अब नवोदय में था, नाइन्थ के बाद था, और इंग्लिश नाम के लिए, मतलब हम सारा कुछ कम्युनिकेशन हिंदी में हो रहा है, पर बस आपको लिखना है वो इंग्लिश में लिख रहे हैं, ठीक है। पर कहीं ना कहीं आपको सेल्फ एफर्ट डालना होगा। अब ये नहीं कह रहा कि यहाँ पे आके आप इंग्लिश पढ़ते रहिए,
सर कितनी भी कोशिश करें कि ग्रामेटिकल मिस्टेक्स ना हो बट वो होती ही है।
तो फिर आप ध्यान नहीं दे रही हैं कि आपको गलती क्या, जो भी गलती हो रही है आपको इम्प्रूव नहीं कर रही है, मतलब उसको आपको पता होना चाहिए कि मेरी गलती क्या है। अगर वो चीज़ पता चल गई तो नेक्स्ट टाइम फिर आप करेंगे तो उसमें गलती कहाँ से होगी। आप रिपीट कर रहे हैं मतलब आप मिस्टेक को समझ नहीं पा रहे हैं कि क्या गलती है।
और ऐसा सराउंडिंग भी नहीं है कि ग्रामेटिकल मिस्टेक्स इम्प्रूव।
अब मैं वही चीज़ कह रहा ना, अभी यहाँ पे इस सिचुएशन में आप फिर पढ़ने लग जाएंगी तो आप फिर इंग्लिश की तरफ चले जाएंगी, आपको बस अच्छे से इम्प्रूव करना है। देखिए इसमें ना आप लिख के देखिए, आप कुछ भी एक पैराग्राफ लिखिए, आप किसी को पढ़ाइए, वो चीज़ें जो आप कहना चाह रहे हैं वो समझ पा रहा है या नहीं। अगर वो समझ पा रहा है तो ऐसा बहुत तरीके को होते हैं ना, मैं बहुत सारे ऐसे वर्ड्स लिख दूंगा, सामने वाले को समझना है, है ना, और मैं सिंपल जो हम डेली लाइफ में यूज़ करते हैं वो वर्ड्स लिख रहा, सामने वाले को समझ में आ गया तो उसमें नंबर देगा ना। तो ग्रामेटिकल एरर जो बेसिक होता है, टेंस हो गए, है ना, चाहे एक्टिव पैसिव वाइसेज हो गई कि मुझे कब यूज़ करना है, ये सिंपल बस इतना ही रखना है। जो बेसिक जैसे इंग्लिश का है लैंग्वेज में, है ना, तो जो बेसिक हमें संज्ञा सर्वनाम ये सब तो ठीक है, है ना। फिर हम जो वाक्य लिखते हैं ना तो वो एकदम सिंपल हो, अगर मुझे है प्रेजेंट टेंस में लिखना है तो वो प्रेजेंट टेंस में होना चाहिए, चाहे मैं पास्ट टेंस में बताना चाह रहा तो वो चीज़ होना चाहिए, बस यही तो बेसिक चाहिए,
आंसर राइटिंग में डे टू डे लाइफ में जो हम वर्ड्स यूज़ करते हैं वैसे ही यूज़।
यही ही होता है। हाँ, पर कुछ कुछ सब्जेक्ट होते हैं जिसमें वो टर्मिनोलॉजीज चाहता ही है, जैसे इकोनॉमी में सवाल लिख रहे हैं तो उसके टर्म्स जीडीपी, ये, ये जो चीज़ें होती हैं आप उसमें डालोगे ही ना, वो वाली कह रहा। बाकी मुझे सेंटेंस अगर कुछ कहना है कि मैं खाना खाता हूँ तो सिंपल है ना, मैं लिख दूंगा जो भी उसका इंग्लिश में होता है, ठीक है। तो वो मत जाइए, मेन मैं कहना चाह रहा कि मैं जो कुछ सेंटेंस कह रहा हूँ वो सामने वाला कन्वे कर जाए, बाकी क्वालिटी जो कंटेंट्स कहते हैं वो आप पढ़ के आएगा ना कि इकोनॉमी में हाँ मुझे सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं, तो मैं जब सेंटेंस लिख रहा हूँ तो कहाँ पे मुझे वो कीवर्ड डालना है, ये है। ऐसा नहीं अलग से आप प्रिपरेशन करोगी तो फिर उसमें अलग टाइम चला जाएगा आपका।
और सर जब जैसे आप आंसर राइटिंग में सर पॉइंट वाइज बुलेट पॉइंट वगैरह लिखते हैं।
ऐसे में मेरा था ना, ऐसे का मेरा मिक्सचर था, ठीक है। ऐसा था कि मैं इंट्रो को मैं एक पैरा में लिखूंगा, कंक्लूजन को एक पैरा में लिखूंगा, इन बिटवीन जैसे कि आप सपोज कीजिए प्रोज लिखना है, ठीक है ना, अगर इसकी क्या क्या खामियां हैं तो मैं उसको पॉइंट में बताऊंगा कि सर ये जो है इसके इतनी सारी खामियां हैं या फिर इसके जो फ़ायदे हैं ये हैं, इस तरीके से। तो वहाँ पे पॉइंट ही लिखना पड़े, मुझे दिखाना पड़ रहा है कि इतनी खामियां मैं दिखा पा रहा। वहीं पैराग्राफ में लिख दिया। कई लोग ऐसा होता है कि पैराग्राफ भी दो लाइन का लिखते हैं, मतलब तीन लाइन ऐसे लिख दिया, फिर एक लाइन छोड़ा या फिर लाइन के बीच में से फिर स्टार्ट किया, है ना। ऐसे भी करते हैं, मैंने देखे हैं, उनके भी अच्छे खासे, मतलब हर ऐसे में तीस से पैंतीस के आसपास आ जा रहा था, ठीक है। तो वो तो आप पे सब्जेक्टिव है, आप कैसा, आपको कंफर्ट कन्वीनियंस किस पे हैं आप दोनों में, या फिर बुलेट पॉइंट। मैं तो कह रहा मिक्सचर होना चाहिए, ठीक है, बुलेट का भी और पैरा का भी, क्योंकि अगर ऐसे देखा जाए ऐसे ना, ऐसे को हम पैरा में ही लिखना सबसे बेस्ट होता है, पर अब डिमांड ऑफ दी CGPSC है ना, तो उस हिसाब से देखें तो मिक्सचर लिख लो, वो सही रहेगा।
और आंसर राइटिंग में सर।
चलिए मैं आ रहा हूँ, उसमें आ रहा हूँ, पहले मैं सारे
सर जैसे फ्लो चार्ट और वेन डायग्राम्स का यूज़ कर सकते हैं।
डेफिनेटली आप कर सकते हैं,
मतलब ज़्यादा ही सिंपल है उसमें।
हाँ, पर मैंने जैसे कि विशियस साइकिल कुछ हो गया, अब पुअर्टी का ले लो, तो वहाँ पे आप कर सकते हो, या फिर ऐसा लग रहा है कि मुझे,
सिंपल आंसर्स को भी जैसे मान लीजिए आपको एक बताना है किसी हिस्ट्री का कोई डायनेस्टी के बारे में बताना है, सिंपल वेन डायग्राम आंसर करना ज़्यादा बेटर।
हाँ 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 वो आंसर राइटिंग में आ रहा, मैं सोर्स की बात कर रहा, तो मैं सबने कहा तो मैं वही कर रहा, पेपर वाइज में बता दूं मैंने क्या क्या किया था, ठीक है। फिर उसके बाद आंसर राइटिंग चाहे प्री का अप्रोच ये करेंगे, ठीक है। तो ऐसे का हो गया, ऐसे में कुछ डाउट है किसी को? अभी नहीं ना?